einem psicot above dick ये बहुत important then most importantly this to पतावोनाची component के abdricud में कुन सा material कुन सा ingredient है सब में पतावनाची इसको याद करने की एक trick है हम इसको याद कर सकते सलीम से ऐसेistan I am Salim तो S से क्यों होगे Silica A से होगे Almenia L से होगे Lime I से होगे Iron Oxide M से होगे Magnesia और ये जो है एक बार इसमें S ही पूछ लिया गया है कि Match the following मतलब की एक question आया हुआ है EAC के 2002 में कि मतलब ये दे दिया उसके कुछ property दे दियोगी इसका आलग लग property दियोगी Match the following और उसके option दियोगे कि पहले का कौन सा match कर रहा है MCQ में question पूछ लिया जाते है बहुत बार कि मतलब किसकी कितनी percentage जैसे भी आ जाता है तो Silica Silica की जो percentage होती है 50 to 60% होती है ये में बहुत important है याद रखना है 50 to 60% होती है Alminia की कितनी होती है 20 to 30% Lime की कितनी होती है Less than 10% Iron Oxide कितनी होती है 5 to 6% Magnesia की Less than 1% ये में बात ध्यान रखना है और Silica जो होती है Help to maintain shape and size of the brick मतलब Silica किसमें help करती है Help to maintain shape and size उसकी shape and size को Maintain करने में help करती है Prevent shrinkage और क्या करती है Prevent करती है shrinkage को मतलब brick को सुकरने से रोप ये prevent करती है और Axis Silica makes brick brittle मतलब अगर ज़्यादा Silica हो जाएगी तो brick brittle हो जाएगी मतलब ज़्यादा Axis Amount में हम उसमें Silica बढ़ते हैं 70% के पास हमने Bricks में सिर्फ Silica है तो brick को brittle बना देगी ये 2017 पूछा गया है कि मतलब option दे दिया होगा कि मतलब ज़्यादा अगर हम उसमें Silica की मातरा ज़्यादा हो जाएगी तो bricks में क्या effect पड़ेगा तो ऐसे करके को सुन आ जाते है तो Elmenia Elmenia 2019 में question आया होगा है कि इसकी percentage मतलब कितनी percent अभी जो paper वहा था उसी में question आया हो कि Elmenia कितनी percent होती है bricks के अंदर 22 to 30 percent होती है और जो एक करती है इंपार्ट plasticity मतलब ये plasticity मतलब इसको किसी भी shape में change कर सकते हैं मतलब इसको shape में change कर सकते हैं स्रीटीम पार्ट करती है ठीक है 2019 में हाया होगा ये भी तो axis Elmenia case crack on track मतलब Elmenia की मातर अब जादा हो जाएगी तो क्या होगा उसमें dry जब dry हो रही होगी bricks तो उसमें वो उसमें cracks पढ़ जाएगे cracks आजाएगे तो ये इसकी एक disadvantage भी अगर हम ज्यादा कर देंगे Elmenia के quantity तो इसलिए 22-30% तक यह नीची है ज्यादा नीची 40% तक तो वो नुकसां करेगी तो lime less than 20% lime act ऐसे flux for silica lime जो वो act करती है flux मतलब flux मतलब की help करती है fusion करने में other ingredient को during burning ठीक है help in fusion of other ingredient during burning burning के दुरान जो सारे ingredient होता है सबको mix करने में fusion करने में help करता है on lime तो ये बात हमें द्यान रखनी axis lime क्या हो जागा lose of his shape on burning मतलब axis lime हो गया मतलब फिर वो bricks जो है अपनी shape को खराब कर सकती है shape टेडी मेडी हो सकती है मतलब टेडी brick हो गही अजीब सी shape बन जाती है bricks की वो जादा lime में जाने के जो से बन जाती है brick में भी distorted and disintegrated तो ये बात हमें द्यान रखनी iron oxide iron oxide ये impact करता है strength को impact करता है strength increase करने के लिए hardness increase करने के लिए color mainly जो इसका iron oxide होता है color उसको provide करता है red is and dark brown color जो इसका color होता है mainly iron oxide के जिसे होता है magnesium impact yellow इस थोड़ा yellow इस color provide करता है magnesium and prevent shrinkage shrinkage को prevent करने के लिए इसका use किया जाता है and excess decayed brick मतलब जादा हो जाएगी तो bricks decayed हो जाएगी मतलब खराब हो जाएगी